नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है और साथ ही साथ आपका हार्दिक अभिनंदन कि आप वीडियो लगातार देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं तो कभी देखेंगे। और दोस्तों आज हम पढ़ते हैं rajasthan gk के बहुत सारे प्रश्न। अब संख्या तो क्या बताई जाए, क्योंकि मैं जब वीडियो बनाता हूं तो यार रुका ही नहीं जाता, मैं बहुत सारे प्रश्न एक साथ ही बनाता हूं। हालांकि वीडियो कम बनाता हूं लेकिन प्रश्न खूब उसमें रखता हूं और वन लाइनर ही ज़्यादा बनाता हूं। मेरे सारे चैनलों पर वन लाइनर क्वेश्चन ही आपको देखने को मिलेंगे। चलिए, महाराणा फतेह सिंह को दिल्ली दरबार में जाने से रोकने के लिए चेतावनी री चुंगटिया किसने लिखकर भेजा? महाराणा फतेह सिंह को दिल्ली दरबार में जाने से रोकने के लिए चेतावनी री चुंगटिया किसने लिखकर भेजा? किसने भेजा था? याद कीजिएगा, केसरी सिंह बारहठ ने 1903 में, केसरी सिंह बारहठ ने 1903 में लिखकर भेजा था। केसरी सिंह बारहठ को कौन सी जेल में रखा गया? बिहार प्रांत के हजारीबाग सेंट्रल जेल में रखा गया था केसरी सिंह बारहठ को। केसरी सिंह बारहठ को कौन सी जेल में रखा गया था? बिहार प्रांत के हजारीबाग सेंट्रल जेल में। प्रताप सिंह बारहठ किसके पुत्र थे? प्रताप सिंह बारहठ किसके पुत्र थे? केसरी सिंह बारहठ के पुत्र थे प्रताप सिंह बारहठ। प्रताप सिंह बारहठ की मृत्यु कौन सी जेल में हुई? बरेली जेल में हुई थी प्रताप सिंह बारहठ की मृत्यु, बरेली जेल में। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद की स्थापना कब की गई? अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद की स्थापना कब की गई? 1927 में की गई थी अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद की स्थापना। याद कर लीजिएगा दोस्तों। अजमेर में देशी राज्य लोक परिषद का प्रथम, देखिएगा, अजमेर में देशी राज्य लोक परिषद का प्रथम प्रांतीय अधिवेशन किसने आयोजित किया था? 1931 में रामनारायण चौधरी ने आयोजित किया था। तो 1931 में रामनारायण चौधरी ने और किसका अधिवेशन आयोजित किया था? देशी राज्य लोक परिषद का प्रथम प्रांतीय अधिवेशन 1931 में रामनारायण चौधरी ने। मारवाड़ हितकारिणी सभा की स्थापना किसने की? चांदमल सुराणा ने की थी मारवाड़ हितकारिणी सभा की स्थापना, चांदमल सुराणा ने। अगला प्रश्न है, मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना किसने की? मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना 1920 में जयनारायण व्यास ने की थी। मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना, मारवाड़ सेवा संघ की स्थापना किसने की? 1920 में जयनारायण व्यास ने की थी। ठीक है जी। मारवाड़ मारवाड़ राज्य लोक परिषद की स्थापना किसने की? मारवाड़ राज्य लोक परिषद की स्थापना किसने की?
मारवाड़ राज्य लोक परिषद की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में जयनारायण व्यास ने की थी मारवाड़ राज्य लोक परिषद की स्थापना। जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना, जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस में हुई। जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस में हुई, जिसके अध्यक्ष भंवरलाल सर्राफ थे। तो जोधपुर प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस में हुई, जिसके अध्यक्ष भंवरलाल सर्राफ थे। अगला है, डाबरा कांड कब हुआ? डाबरा कांड तेरह मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को डाबरा कांड हुआ था, तेरह मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस। अगला है, बीकानेर प्रजा परिषद की स्थापना किसने की? रघुवर दयाल ने बाईस जुलाई उन्नीस सौ बयालीस को की थी। रघुवर दयाल ने बाईस जुलाई उन्नीस सौ बयालीस को बीकानेर प्रजा परिषद की स्थापना की थी। जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? मीठालाल व्यास ने उन्नीस सौ पैंतालीस में जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना की थी। जैसलमेर प्रजामंडल की स्थापना मीठालाल व्यास ने उन्नीस सौ पैंतालीस में। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब व किसने की? मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब व किसने की? चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ अड़तीस को माणिक्यलाल वर्मा व बलवंत सिंह मेहता ने की थी। तो मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब व किसने की? उत्तर है चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ अड़तीस को माणिक्यलाल वर्मा व बलवंत सिंह मेहता ने की थी। चलिए, अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद का सातवां अधिवेशन कब हुआ और कहां बुलाया गया? थोड़ा सा इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह दो जगह लग गया। तो कब हुआ और कहां बुलाया गया? देखिएगा, इसमें इसको तो हटा दिया। चलिए, अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद का सातवां अधिवेशन कब हुआ और कहां बुलाया गया? तो इसका देखिएगा, माणिक्यलाल वर्मा जी ने इसको क्या किया था? इकतीस दिसंबर से एक जनवरी उन्नीस सौ छियालीस तक उदयपुर में बुलाया था। माणिक्यलाल वर्मा जी ने इकतीस दिसंबर से एक जनवरी उन्नीस सौ छियालीस तक उदयपुर में बुलाया था। ठीक है जी। अगला है, हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना कब व किसने की? पंडित नैनूराम शर्मा ने उन्नीस सौ चौंतीस में की थी हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना। पंडित नैनूराम शर्मा ने उन्नीस सौ चौंतीस में हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना।
बूंदी प्रजामंडल की स्थापना का श्रेय किसको जाता है? 1931 में कांतिलाल ने बूंदी प्रजामंडल की स्थापना की थी। बूंदी प्रजामंडल की स्थापना 1931 कांतिलाल। बूंदी राज्य लोक परिषद की स्थापना किसने की? ऋषिदत्त मेहता ने 1944 में की थी बूंदी राज्य लोक परिषद की स्थापना। बूंदी राज्य लोक परिषद की स्थापना ऋषिदत्त मेहता ने 1944 में। जयपुर राज्य प्रजामंडल की स्थापना किसने की? कपूरचंद पाटनी ने 1931 में की थी। तो जयपुर राज्य प्रजामंडल की स्थापना कपूरचंद पाटनी ने 1931 में की थी। जयपुर राज्य प्रजामंडल का पुनर्गठन किसके सहयोग से हुआ? जयपुर राज्य प्रजामंडल, जयपुर राज्य प्रजामंडल का पुनर्गठन किसके सहयोग से हुआ था? तो जयपुर राज्य प्रजामंडल का जो पुनर्गठन किसके सहयोग से हुआ? हीरालाल शास्त्री के सहयोग से। अलवर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? पंडित हरिनारायण शर्मा ने की थी 1938 में। अलवर प्रजामंडल की स्थापना पंडित हरिनारायण शर्मा ने 1938 में। धौलपुर राज्य प्रजामंडल की स्थापना किसने की? 1936 में कृष्ण दत्त पालीवाल ने की थी धौलपुर राज्य प्रजामंडल की स्थापना। धौलपुर राज्य प्रजामंडल की स्थापना 1936 में कृष्ण दत्त पालीवाल ने। करौली में प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? 1938 में हुई थी करौली में प्रजामंडल की स्थापना 1938 में। भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी ने किस प्रजामंडल की स्थापना की? तो भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी ने किस प्रजामंडल की स्थापना की थी? कौन से प्रजामंडल की स्थापना की थी भाई? चलिए थोड़ा सा ज्यादा हो गया। चलिए, बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना की थी 1943 में। तो भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी ने बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना की थी, कब की थी? 1943 में की थी बांसवाड़ा प्रजामंडल की स्थापना भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी ने। चलिए, डूंगरपुर में सेवा संघ की स्थापना कब की गई? डूंगरपुर में सेवा संघ की स्थापना कब की गई? 1944 में भोगीलाल पांड्या द्वारा की गई। भोगीलाल पांड्या द्वारा 1944 में। डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? हरिदेव जोशी ने 1944 में की थी डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना। हरिदेव जोशी ने 1944 में।
किशनगढ़ प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ उनचालीस में हुई थी किशनगढ़ प्रजामंडल की स्थापना। भक्त आंदोलन की शुरुआत किसने की? गोविंद गुरु ने भक्त आंदोलन की शुरुआत की थी। किसने? गोविंद गुरु ने। एकीय आंदोलन किसने चलाया? मोतीलाल तेजावत ने एकीय आंदोलन चलाया था। किसने? मोतीलाल तेजावत ने। बीकानेर प्रजामंडल के संस्थापक कौन थे? मगाराम वैद्य थे बीकानेर प्रजामंडल के संस्थापक मगाराम वैद्य। जैसलमेर का गुंडाराज पुस्तक किसने लिखी? सागरमल गोपा ने लिखी थी जैसलमेर का गुंडाराज पुस्तक, सागरमल गोपा ने। लॉर्ड हार्डिंग के जुलूस पर बम किसने फेंका? प्रताप सिंह बारहठ व जोरावर सिंह बारहठ ने। प्रताप सिंह बारहठ और जोरावर सिंह बारहठ ने लॉर्ड हार्डिंग के जुलूस पर बम फेंका था। उत्तरी पाठशाला किसने खोली थी? उत्तरी पाठशाला, उत्तरी पाठशाला को किसने खोला था? कन्हैयालाल ढूंढ ने। उत्तरी पाठशाला को खोलने का श्रेय किसको? कन्हैयालाल ढूंढ को। चूरू में सर्वहितकारिणी सभा की स्थापना किसने की? कन्हैयालाल ढूंढ ने की थी चूरू में सर्वहितकारिणी सभा की स्थापना। मेवाड़ का वर्तमान शासक पुस्त-, नामक पुस्तक किसने लिखी? मेवाड़ का वर्तमान शासक नामक पुस्तक किसने लिखी? तो किसने लिखी थी? माणिक्य लाल वर्मा ने लिखी थी मेवाड़ का वर्तमान शासक नामक पुस्तक। किसने? माणिक्य लाल वर्मा ने। चलिए नेक्स्ट, स्वामी दयानंद सरस्वती ने वैदिक मंत्रालय नामक प्रिंटिंग प्रेस कहां पर लगाई? वैदिक मंत्रालय नामक प्रिंटिंग प्रेस कहां पर लगाई थी? अजमेर में लगाई थी। वैदिक मंत्रालय नामक प्रिंटिंग प्रेस कहां पर? अजमेर में। तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने वैदिक मंत्रालय नामक प्रिंटिंग प्रेस अजमेर में लगाई थी। स्वामी दयानंद सरस्वती ने परोपकारिणी सभा की स्थापना कब की? स्वामी दयानंद सरस्वती ने परोपकारिणी सभा की स्थापना कब की? अठारह सौ तिरासी में उदयपुर में की तथा बाद में उसे अजमेर स्थानांतरित कर दिया गया। तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने परोपकारिणी सभा की स्थापना अठारह सौ तिरासी में उदयपुर में की और बाद में उसको अजमेर में स्थानांतरित कर दिया। राजस्थान केसरी का प्रकाशन आरंभ कब किसने किया? तो कब और किसने किया? उन्नीस सौ बीस में विजय सिंह पथिक ने किया था। आरंभ कब और किसने किया था? ये मोस्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान केसरी का प्रारंभ कब और किसने किया था? कब और किसने किया? राजस्थान केसरी का प्रकाशन आरंभ कब और किसने किया था? उन्नीस सौ बीस में विजय सिंह पथिक ने किया था। विजय सिंह पथिक ने उन्नीस सौ बीस में। राजस्थान केसरी कई बार परीक्षाओं में पूछा गया प्रश्न है ये।
ठीक है। राजस्थान सेवा संघ ने कौन सा अखबार निकाला था? तो राजस्थान सेवा संघ ने कौन सा अखबार निकाला था? राजस्थान सेवा संघ ने 1922 में नवीन राजस्थान नामक अखबार निकाला। राजस्थान सेवा संघ ने 1922 में नवीन राजस्थान, ये भी याद रखना, नवीन राजस्थान नामक अखबार निकाला था राजस्थान सेवा संघ ने। नवीन राजस्थान अखबार की 1923 में, नवीन राजस्थान अखबार को 1923 में किस नाम से प्रकाशित किया जाने लगा? तो नवीन राजस्थान अखबार को 1923 में किस नाम से प्रकाशित किया जाने लगा? कौन से नाम से? तरुण राजस्थान के नाम से ही प्रकाशित हुआ बाद में। तो पहले इसका नाम क्या था? नवीन राजस्थान। और फिर फिर इसी अखबार का नाम 1923 में क्या हो गया? तरुण राजस्थान हो गया। ठीक है, नवीन राजस्थान था पहले, बाद में 1923 में इसका नाम तरुण राजस्थान कर दिया गया। राजपूताना गजट का प्रकाशन प्रारंभ कब प्रारंभ किया गया? तो राजपूताना गजट का प्रकाशन कब प्रारंभ किया गया? कब प्रारंभ किया गया भाई? चलिए, राजपूताना गजट का प्रकाशन कब प्रारंभ किया गया? राजपूताना गजट का प्रकाशन कब प्रारंभ किया गया? अठारह में। राजपूताना गजट का प्रकाशन प्रारंभ किया गया अठारह में। राजपूताना गजट प्रकाशन कब प्रारंभ किया गया? अठारह में। राजस्थान समाचार का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ? अठारह में राजस्थान समाचार का प्रकाशन आरंभ हुआ था अठारह में। ठीक है जी। नवज्योति समाचार का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ? नवज्योति समाचार का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ उनचालीस में आरंभ हुआ था, उन्नीस सौ उनचालीस में। संप सभा की स्थापना किसने की थी? गोविंद गुरु ने की थी संप सभा की स्थापना। भगत पंथ के अनुयायी कौन थे? भगत पंथ के अनुयायी कौन थे? भगत पंथ के अनुयायी भील थे। भगत पंथ के अनुयायी कौन थे? भील थे। मानगढ़ पहाड़ी कहाँ है? बांसवाड़ा व सूंत की सीमा पर ईडर के पास। तो मानगढ़ पहाड़ी है वो बांसवाड़ा सूंत की सीमा पर ईडर के पास है मानगढ़ पहाड़ी। ठीक है। मानगढ़ हत्याकांड कब हुआ? मानगढ़ हत्याकांड नवंबर 1913 को हुआ था। मानगढ़ हत्याकांड नवंबर 1913 को। 1921 में भीलों का नेतृत्व किसने किया? मोतीलाल तेजावत ने किया था भीलों का नेतृत्व। जयराम पेशा अधिनियम कब लागू हुआ? जयराम पेशा अधिनियम कब लागू हुआ? 1930 में लागू हुआ था जयराम पेशा अधिनियम।
और कैसा नहीं पैसा, और इससे को भी थोड़ा सा करेक्शन करना पड़ेगा, ऐसा हो गया तो इसको भी करेक्शन कर देते हैं। चलिए, जयराम पेशा अधिनियम कब रद्द हुआ? यह हुआ था उन्नीस सौ बावन में, आज़ादी के भी बहुत दिनों बाद उन्नीस सौ बावन में रद्द हुआ था जयराम पेशा अधिनियम। और लागू कब हुआ था? जयराम पेशा अधिनियम उन्नीस सौ तीस में लागू हुआ और उन्नीस सौ बावन में रद्द हुआ था। बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? विजय सिंह पथिक ने किया था बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व। ऊपरमाल पंचायत की स्थापना किसने की? ऊपरमाल पंचायत की स्थापना विजय सिंह पथिक ने और मन्ना पटेल को अध्यक्ष बनाया गया। विजय सिंह पथिक ने की थी और मन्ना पटेल को क्या बनाया गया था? अध्यक्ष बनाया गया था ऊपरमाल पंचायत का। ठीक है, अगला प्रश्न है, राजस्थान जाट क्षत्रिय सभा की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ इकतीस में की गई थी राजस्थान जाट क्षत्रिय सभा की स्थापना। राजस्थान जाट क्षत्रिय सभा की स्थापना उन्नीस सौ इकतीस में की गई थी। पलथाना में जाट सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? उन्नीस सौ तैंतीस में आयोजित किया गया था पलथाना में जाट सम्मेलन। ठीक है ना। नीमू चना किसान आंदोलन कब हुआ? मई उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ था नीमू चना किसान आंदोलन उन्नीस सौ पच्चीस में। विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? जाम्भोजी थे विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक। जाम्भोजी का जन्म कब हुआ? पीपासर नागौर में संवत पंद्रह सौ आठ भाद्रपदी अष्टमी को। तो मैंने मैं कर देते हैं, एक होता सुदी, दूसरा होता बदी। तो जाम्भोजी का जन्म पीपासर नागौर में संवत पंद्रह सौ आठ भाद्रपदी अष्टमी को। ठीक है।
जाम्भोजी ने किस स्थान पर विश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तन किया? जाम्भोजी ने किस स्थान पर विश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तन किया था? यानी कौन से स्थान पर विश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तन किया था? जाम्भोजी ने किस स्थान पर विश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तन किया? समराथल टीले पर कलश स्थापना कर संवत 1542 में विश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तन किया था। तो जाम्भोजी ने समराथल टीले पर कलश स्थापना कर संवत 1542 में विश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तन किया था। संवत है, सन नहीं है, संवत है ये। विश्नोई संप्रदाय के लोग कितने नियमों को मानते हैं? उनतीस नियमों को मानते हैं विश्नोई संप्रदाय के लोग। कितने नियमों को? उनतीस नियमों को। जसनाथ जी का जन्म कहां पर हुआ? चौदह सौ बयासी ईस्वी कतरिया सर बीकानेर में हुआ था। कतरिया सर बीकानेर में जसनाथ जी का जन्म। जसनाथ जी ने कठोर तप कहाँ किया? गोरख मालिया में किया था जसनाथ जी ने कठोर तप, गोरख मालिया में। जसनाथ संप्रदाय का प्रवर्तन किसके द्वारा किया गया? जसनाथ जी द्वारा किया गया जसनाथ संप्रदाय का प्रवर्तन। जसनाथ संप्रदाय के लोग कितने नियमों को मानते हैं? चौंतीस नियमों को मानते हैं जसनाथी संप्रदाय के लोग, चौंतीस नियमों को। पाबूजी का जन्म कब हुआ? दांजल जी राठौड़ के यहाँ बारह सौ उनचालीस ईस्वी में। पाबूजी राठौड़ का जन्म दांजल जी राठौड़ के यहाँ बारह सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था। पाबूजी किसकी गायों की रक्षा करते हुए वीरगति को प्राप्त हुए? पाबूजी किसकी गायों की रक्षा करते हुए वीरगति को प्राप्त हुए? देवल चारणी की गायों की रक्षा करते हुए पाबूजी वीरगति को प्राप्त हुए। पाबूजी की यशोगाथा किस में संग्रहित है? पाबूजी की फड़ में संग्रहित है यशोगाथा, यश का गान। ऊंटों के देवता के रूप में किसकी पूजा की जाती है? ऊंटों के देवता के रूप में पाबूजी की पूजा की जाती है ऊंटों के देवता के रूप में। जालोर का प्राचीन नाम क्या था? जाबालीपुर था। चलिए, जालोर दुर्ग को किस नाम से जाना जाता है? जालोर दुर्ग को किस नाम से जाना जाता है? सुवर्णगिरी अथवा सोनगढ़ के नाम से। सुवर्णगिरी के नाम से जाना जाता है जालोर दुर्ग को अथवा सोनगढ़ के नाम से, ध्यान रखना। और सोनार किला जैसलमेर वाला है, सवर्ण गिरी जैसलमेर, जैसलमेर का किला है, और सुवर्णगिरी है कौन सा? जालोर का किला। जालोर में चौहान राजवंश की नींव किसने डाली? कीर्तिपाल ने डाली थी जालोर में चौहान राजवंश की नींव। जालोर के राज सिंहासन पर कान्हड़दे कब बैठा? तेरह सौ पांच ईस्वी में बैठा था जालोर के राज सिंहासन पर, पर कान्हड़दे।
ठीक है, कानड़दे प्रबंध की रचना किसने की? पद्मनाभ ने की थी कानड़दे प्रबंध की रचना। कौन से शिलालेख से ज्ञात होता है कि उन्नीस सौ सत्तानवे में अलाउद्दीन की सेना को कानड़दे ने पराजित किया? कौन से शिलालेख से ज्ञात होता है कि अलाउद्दीन की सेना को बारह सौ सत्तानवे ईस्वी में कानड़दे ने पराजित किया? ऐसा कौन सा शिलालेख है? मकराना के शिलालेख से ये ज्ञात होता है कि बारह सौ सत्तानवे में अलाउद्दीन की सेना को कानड़दे ने परास्त किया था। कानड़दे के पुत्र का क्या नाम था? कानड़दे के पुत्र का नाम वीरमदेव था। वीरमदेव की सुंदरता पर कौन हो गई, यानी वीरमदेव की सुंदरता पर कौन मोहित हो गई थी? राजकुमारी फिरोजा। वीरमदेव के विवाह से मना करने पर राजकुमारी फिरोजा ने क्या किया? वीरमदेव ने विवाह के लिए मना कर दिया तो राजकुमारी फिरोजा ने क्या किया? राजकुमारी फिरोजा ने अपनी धाय गुलविस्त के साथ सेना लेकर जालोर की तरफ बढ़ी। फिरोजा की सेना और जालोर की सेना के बीच भयंकर युद्ध हुआ, जिसमें वीरमदेव युद्ध भूमि में वीरगति को प्राप्त हुआ। तो वीरमदेव के विवाह करने से मना करने पर फिरोजा ने क्या किया? अपनी सेना ली और जो धाय थी गुलविस्त के साथ जालोर पर चढ़ाई कर दी और दोनों सेनाओं के बीच में भयंकर युद्ध हुआ और जिस युद्ध में वीरमदेव वीरगति को प्राप्त हुआ। सुल्तान अलाउद्दीन की सेना को जालोर में से किसने नहीं गुजरने दिया? कानड़दे ने नहीं गुजरने दिया था। सुल्तान अलाउद्दीन की सेना को जालोर में से कानड़दे ने नहीं गुजरने दिया। अलाउद्दीन ने उन्नीस सौ, सॉरी, बारह सौ अट्ठानवे में सोमनाथ मंदिर को ध्वस्त करने के लिए किसके नेतृत्व में विशाल सेना भेजी? तो अलाउद्दीन ने बारह सौ अट्ठानवे में सोमनाथ मंदिर को ध्वस्त करने के लिए किसके नेतृत्व में विशाल सेना भेजी थी? किसके नेतृत्व में? उलूग खां और नुसरत खां के नेतृत्व में। उलूग खां और नुसरत खां के नेतृत्व में विशाल सेना भेजी थी। अलाउद्दीन की गुजरात के सोमनाथ मंदिर को लूट कर जाती हुई सेना पर किसने आक्रमण किया? अलाउद्दीन की गुजरात के सोमनाथ मंदिर को लूट कर जाती हुई सेना पर किसने आक्रमण किया? कानड़दे की सेना ने जेता देवड़ा के नेतृत्व में आक्रमण किया था। कानड़दे की सेना ने जेता देवड़ा के नेतृत्व में क्या किया था? आक्रमण किया था। जालोर पर अधिकार करने के लिए अलाउद्दीन की सेना को किस किले पर आक्रमण करना जरूरी था? जालोर पर अधिकार करने के लिए अलाउद्दीन की सेना को किस किले पर आक्रमण करना जरूरी था? सिवाना के किले पर आक्रमण करना जरूरी था। सिवाना के किले पर आक्रमण कब किया गया? सिवाना के किले पर तेरह सौ आठ में आक्रमण किया गया था सिवाना के किले पर। सिवाना के किले पर आक्रमण करने के समय अलाउद्दीन का कौन सा सेनानायक मारा गया? सिवाना के किले पर आक्रमण करने के समय अलाउद्दीन का कौन सा सेनानायक मारा, मारा गया? नाहर खां मारा गया था।
नाहर खां के मारे जाने पर सुल्तान ने क्या किया? अलाउद्दीन स्वयं सेना लेकर दिल्ली से सिवाना पहुंचा। अलाउद्दीन स्वयं सेना लेकर के दिल्ली से कहां पहुंचा? सिवाना पहुंचा। आक्रमण के समय अलाउद्दीन ने दुर्ग को घेरने का काम किसको सौंपा? तो ये दुर्ग को घेरने का काम किसको सौंपा? दुर्ग को घेरने का काम किसको सौंपा? कमालुद्दीन को सौंपा था। कमालुद्दीन को सौंपा था दुर्ग को घेरने का काम। कौन से दुर्ग को? सिवाना के दुर्ग को। अलाउद्दीन के जालोर के आक्रमण के समय कानरदे के साथ विश्वासघात किसने किया? कानरदे के साथ विश्वासघात किसने किया था? दैया सरदार बिक्का द्वारा किया गया। दैया सरदार बिक्का द्वारा उसने जालोर दुर्ग में घुसने का गुप्त मार्ग बता दिया था। दैया सरदार बिक्का द्वारा किया गया, उसने जालोर दुर्ग में घुसने का गुप्त मार्ग बता दिया था। अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर पर अधिकार कब किया? तेरह सौ बारह ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर पर अधिकार कर लिया था। जालोर की कुंजी किस दुर्ग को कहा जाता था? सिवाना के दुर्ग को, जिसकी रक्षा का दायित्व शीतल देव चौहान का था। तो जालोर की कुंजी किस दुर्ग को कहा जाता था? सिवाना के दुर्ग को, जिसकी रक्षा का दायित्व शीतल देव चौहान का था। मलकाना के युद्ध में किसकी पराजय हुई? मलकाना के युद्ध में, मालकाना के युद्ध में अलाउद्दीन की सेना की पराजय हुई थी मालकाना के युद्ध में। सिवाना के दुर्ग के पतन का जिम्मेदार कौन था? राजद्रोही भावले, जिसने दुर्ग के जल में गोरक्त मिला दिया था। तो राजद्रोही भावले जिसने दुर्ग के जल में गोरक्त मिला दिया था। रणथंभौर दुर्ग कहां पर स्थित है? सवाईमाधोपुर से आठ किलोमीटर दूर है रणथंभौर दुर्ग। ठीक है। हमीर किसका पुत्र था? महाराजा जैतर सिंह का पुत्र था हमीर। हमीर कब रणथंभौर का शासक बना? बारह सौ बयासी ईस्वी में हमीर रणथंभौर का शासक बना था। हमीर महाकाव्य की रचना किसने की? नयनचंद्र सूरी ने हमीर महाकाव्य की रचना की थी। हमीर रासो की रचना किसने की? जोधराज ने हमीर रासो की रचना की थी। हमीर हट की रचना किसने की? चंद्रशेखर ने हमीर हट की रचना की थी। हमीर ने सर्वप्रथम किसको परास्त किया? भीमरस के शासक अर्जुन को परास्त किया था। हमीर ने सर्वप्रथम किसको प्राप्त किया? भीमरस के शासक अर्जुन को परास्त किया था। परमार शासक भोज को किसने प्राप्त किया? सॉरी, परास्त किया। परमार शासक भोज को किसने परास्त किया? हमीर देव ने परास्त किया था परमार शासक भोज को। जलालुद्दीन खिलजी ने झाइन के दुर्ग पर आक्रमण कब किया? जलालुद्दीन खिलजी ने झाइन के दुर्ग पर आक्रमण कब किया? बारह सौ नब्बे में किया था झाइन के दुर्ग पर आक्रमण। जलालुद्दीन के हत्या की हत्या करके अलाउद्दीन अलाउद्दीन सुल्तान कब बना? बारह सौ छियानवे में बना था, बारह सौ छियानवे। हमीर ने अलाउद्दीन के किस सेनानायक को शरण दी? मीर मोहम्मद शाह को शरण दी थी।
अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ निन्यानवे में रणथंभौर पर आक्रमण करने का आदेश किसको दिया? तो बारह सौ निन्यानवे में रणथंभौर पर आक्रमण करने का आदेश किसको दिया? उलूग खां नुसरत खां को दिया। उलूग खां और नुसरत खां को दिया। उलूग खां और नुसरत खां ने किस पर आक्रमण किया? झाइन पर आक्रमण किया था उलूग खां और नुसरत खां ने। उलूग खां व नुसरत खां को अमीर के किन सेनानायक को, किन सेनानायक ने परास्त करके भगा दिया? यानी कौन सा सेनानायक था जिसने परास्त करके भगा दिया? भीम सिंह व धर्म सिंह ने। दो सेनानायक थे, भीम सिंह और धर्म सिंह, दोनों ने उलूग खां और नुसरत खां को भगा दिया। अलाउद्दीन की सेना ने पुनः संगठित होकर हिंदुवाट घाटी में राजपूत सेना पर आक्रमण किया, उसमें कौन वीरगति को प्राप्त हुए? तो भीम सिंह वीरगति को प्राप्त हो गए थे। भीम सिंह वीरगति को प्राप्त हुए। अलाउद्दीन के रणथंभौर घेरे में उनका कौन सा सेनानायक घायल होकर मारा गया? अलाउद्दीन के रणथंभौर घेरे में उसका कौन सा सेनानायक घायल होकर मारा गया? नुसरत खां। नुसरत खां घायल होकर क्या हो गया था? मारा गया था। हमीर ने जब भी हमीर ने जब सेनापति रतिपाल को अलाउद्दीन से संधि वार्ता हेतु भेजा, तो हमीर ने जब सेनापति रतिपाल को अलाउद्दीन से संधि वार्ता हेतु भेजा तो अलाउद्दीन ने क्या किया? प्रलोभन देकर अपनी तरफ मिला लिया। तो प्रलोभन दिया और अपनी तरफ क्या कर लिया? मिला लिया, अपनी तरफ मिला लिया। साथ ही सेनापति रणमल को भी अपनी तरफ कर लिया। तो देखिएगा क्या किया हमीर ने जब सेनापति रतिपाल को अलाउद्दीन से संधि वार्ता हेतु भेजा तो अलाउद्दीन ने क्या किया? प्रलोभन देकर अपनी तरफ मिला लिया, साथ ही सेनापति रणमल को भी अपनी तरफ कर लिया। अलाउद्दीन ने रणथंभौर पर कब अधिकार किया? ग्यारह जुलाई तेरह सौ एक को रणथंभौर पर अधिकार कर लिया था अलाउद्दीन खिलजी ने। रणथंभौर के युद्ध में हमीर देव के वीरगति प्राप्त करने पर रानी रंगदे ने क्या किया? रानी रंगदे ने क्या किया? वीरांगनाओं के साथ जोहर किया था। तो वीरांगनाओं के साथ रानी रंगदे ने क्या किया? जोहर किया था। हमीर ने अपने जीवन में कितने युद्ध किए थे?
हमीर ने अपने जीवन में कितने युद्ध किए? सत्रह युद्ध किए, जिनमें सोलह में वो क्या रहा था? विजयी रहा था। सोलह में विजय रहा, विजयी रहा था। सत्रह युद्ध किए और सोलह में क्या? तो आजादी के समय राजस्थान में कितने ठिकाने थे? तीन ठिकाने, लावा, कुशलगढ़ और निमराना, तीन ठिकाने थे। और रियासत कितनी थी? बाईस रियासत और तीन ठिकाने। स्वतंत्रता के समय राजस्थान में केंद्र शासित रियासत कौन सी थी? अजमेर मेरवाड़ा थी। स्वतंत्रता के समय राजस्थान में केंद्र शासित रियासत अजमेर मेरवाड़ा। मत्स्य संघ की स्थापना कब हुई? 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ की स्थापना हुई थी। 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ की स्थापना 18 मार्च 1948 को। मत्स्य संघ में कौन कौन से जिले शामिल थे? अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली। तो अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली जिले शामिल थे। अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली, ये चार जिले शामिल थे मत्स्य संघ में। कौन कौन से? अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली, चार जिले शामिल थे। मत्स्य संघ का राज प्रमुख किसको बनाया गया? मत्स्य संघ का राज प्रमुख धौलपुर शासक उदयभान सिंह को मत्स्य संघ का राज प्रमुख बनाया गया। ठीक है। मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसको बनाया गया? शोभाराम को बनाया गया था मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री, शोभाराम को। अगर आगे है, मत्स्य संघ बाद में किस संघ में मिला? वृहत राजस्थान में मिल गया था मत्स्य संघ बाद में। किसमें? वृहत राजस्थान में। राजस्थान के एकीकरण के कौन से चरण में मत्स्य संघ का विलय वृहत राजस्थान में हुआ? यानी कौन से चरण में मत्स्य संघ का विलय वृहत राजस्थान में हुआ? पांचवें चरण में जाकर के मत्स्य संघ है वो वृहत राजस्थान में मिल गया। मत्स्य संघ का वृहत राजस्थान में विलय कब हुआ? पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को। संयुक्त राजस्थान संघ में कौन कौन से जिले शामिल थे? संयुक्त राजस्थान संघ में तो संयुक्त राजस्थान संघ में कोटा, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, शाहपुरा, किशनगढ़, टोंक और कुशलगढ़ यानी ठिकाना शामिल थे। तो देखिएगा, संयुक्त राजस्थान संघ में कौन कौन से जिले शामिल थे? कोटा, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, शाहपुरा, किशनगढ़, टोंक और कुशलगढ़ ठिकाना था। ये सारे के सारे क्या है?
संयुक्त राजस्थान में शामिल थे। संयुक्त राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया? श्री गोकुललाल असावा को संयुक्त राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री बनाया गया। संयुक्त राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री गोकुललाल असावा को। संयुक्त राजस्थान संघ का गठन कब हुआ? 25 मार्च 1948 को संयुक्त राजस्थान संघ का गठन हुआ था 25 मार्च 1948 को। संयुक्त राजस्थान संघ का राजप्रमुख किसे बनाया गया? संयुक्त राजस्थान संघ का राजप्रमुख किसको बनाया गया? कोटा नरेश भीम सिंह को बनाया गया था राजप्रमुख। ठीक है। संयुक्त राजस्थान संघ में कौन सा ठिकाना शामिल हुआ? कुशलगढ़ ठिकाना शामिल हुआ था संयुक्त राजस्थान संघ में, कुशलगढ़। ठीक, आगे संयुक्त राजस्थान संघ का विलय तीसरे चरण में किसके साथ हुआ? मेवाड़ के साथ हुआ था। संयुक्त राजस्थान संघ का विलय तीसरे चरण में मेवाड़ के साथ। तो ये थे 125 प्रश्न। आपको कैसे लगे कमेंट जरूर।